लाडली बहनों के लिए सरकार के पास नहीं बचे पैसे, कर्ज लेकर चल रहा काम। जी हाँ, मध्य प्रदेश की राजनीति ladli behna योजना के इर्द गिर्द ही घूमती दिखती है, जहां सत्ता पक्ष और विशेषकर CM Mohan Yadav इस योजना में दिए जा रहे लाभों का जिक्र करते हुए युवतियों महिलाओं को बीजेपी समर्थक बनाए रखने की हर कोशिश करते हैं। वहीं विपक्ष यानी कांग्रेसी नेता भी सरकार को घेरने के लिए इसी योजना का सहारा लेते हैं। बता दें, मुख्यमंत्री मोहन यादव के प्रस्तावित विदेशी दौरों पर भी पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने ladli behna योजना के नाम पर ही तंज कसा है। पटवारी ने अपने एक्स हैंडल पर लिखा है कि सरकार के पास लाडली बहनों को देने के लिए पैसे नहीं बचे हैं और सरकार कर्ज लेकर चलाई जा रही है, फिर भी सीएम सरकारी पर्यटन पर जा रहे हैं। सीएम के विदेश यात्रा पर पटवारी का तंज, बोले देश प्रदेश में फ्लैप शो के बाद अब विदेश में होगी नौटंकी। जी हां, मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव प्रदेश में उद्योग लगाने के लिए तरह तरह के प्रयास कर रहे हैं। हाल ही में उन्होंने प्रदेश में रीजनल इंडस्ट्रियल कॉन्क्लेव का आयोजन करवाया था। अब विदेश में उद्योग तलाश करने जा रहे हैं। एमपी कांग्रेस मुख्यमंत्री के विदेश दौरे पर हमलावर हो गई है। पीसीसी चीफ जीतू पटवारी ने कहा कि मध्य प्रदेश में निवेश के नाम पर खुली नौटंकी चल रही है। सरकारी प्रचार प्रसार के नाम पर करोड़ों रुपया फूंका जा रहा है, लेकिन कल्पना का कागजी निवेश जमीन पर नहीं आ पा रहा है। देश प्रदेश में घूमकर मन भर गया तो मुख्यमंत्री के साथ मुंगेरियों की टोली अब विदेश में सरकारी पर्यटन की संभावनाएं टटोल रही हैं। kamalnath के गढ़ में चार नेताओं को पार्टी से निकाला, मचा हड़कंप। जी हां, मध्य प्रदेश की राजनीति में एक बार फिर से सियासी पारा गर्म हो गया है। छिंदवाड़ा नगर निगम में कांग्रेस के खिलाफ बीजेपी अविश्वास प्रस्ताव लेकर आई थी, लेकिन अविश्वास प्रस्ताव का खेल उलटा पड़ गया था। अब बीजेपी ने कार्रवाई करते हुए चार नेताओं को पार्टी से सस्पेंड कर दिया गया है। दरअसल उस समय राजनीतिक गलियारों में चर्चा थी कि kamalnath के इशारे पर ही बीजेपी के साथ खेला हुआ था। बता दें कि आठ अक्टूबर को नगर निगम अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था, जिसमें पार्षदों और नेताओं के साथ गाली गलौज का मामला सामने आया था, जिस पर बीजेपी जिला अध्यक्ष की ओर से चारों नेताओं से जवाब मांगा गया था, लेकिन जवाब संतोषजनक न पाए जाने के कारण भाजपा जिला अध्यक्ष ने चारों नेताओं को छह साल के लिए पार्टी से निष्कासित कर दिया है। शिवराज सिंह चौहान ने साधा बड़ा निशाना, बोले एक रहोगे तो सेफ रहोगे। जी हाँ, केंद्रीय मंत्री और मध्य प्रदेश के पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान इन दिनों झारखंड में भाजपा की कमान संभाल रहे हैं। उन्होंने कांग्रेस, राजद और झामुमो पर जमकर निशाना साधते हुए कहा है कि ये लोग अपना वोट बैंक बढ़ाने के लिए झारखंड में घुसपैठियों को आमंत्रित कर रहे हैं। लेकिन पूर्व सीएम शिवराज सिंह चौहान ने निशाना साधते हुए कहा कि ये बेईमान है। कांग्रेस देश को जात पात में बांटकर बर्बाद करना चाहती है। पहले कांग्रेस ने देश को बांटा, दो टुकड़े कर दिए, भारत और पाकिस्तान बांग्लादेश बन गया और ये अब देश को जात पात में बांटकर टुकड़े टुकड़े करना चाहते हैं। आगे उन्होंने कहा कि ये हमको तोड़ना चाहते हैं, लेकिन हम जोड़ना चाहते हैं, क्योंकि जुड़ेंगे तो जीतेंगे। अब इस देश को टूटने नहीं देंगे।
एमपी के इन खिलाड़ियों पर होगी पैसों की बारिश, जानिए किन किन का है नाम। बता दें, दुनिया की सबसे महंगी cricket league Indian Premier League में इस बार फिर खिलाड़ियों पर पैसों की बारिश होने वाली है, क्योंकि आईपीएल 2025 के लिए ऑक्शन होने वाले हैं और इसके लिए खिलाड़ियों की लिस्ट भी जारी हो चुकी है। इस लिस्ट में विदेशी और देसी प्लेयर्स के नाम हैं, जिनमें मध्य प्रदेश के भी पंद्रह खिलाड़ी शामिल हैं। मध्य प्रदेश के इन पंद्रह खिलाड़ियों को ऑक्शन में अलग अलग बेस प्राइस पर रखा गया है। तो चलिए आपको बताते हैं कि आईपीएल 2025 ऑक्शन में मध्य प्रदेश के किन किन खिलाड़ियों पर बोली लगने वाली है। बता दें, आवेश खान, वेंकटेश अय्यर, आशुतोष शर्मा, कुलदीप सेन, कुमार कार्तिकेय सिंह और अरशद खान जैसे खिलाड़ी इस रेस में सबसे आगे है। पति ने मोबाइल रिचार्ज करने से किया मना, नाराज पत्नी ने लगा ली फांसी। बता दें, मध्य प्रदेश के ग्वालियर से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां जरा सी बात पर पति से नाराज पत्नी ने मौत को गले लगा लिया। दरअसल मोबाइल रिचार्ज करने से पति का इनकार करना पत्नी को इतना नागवार गुजरा कि उसने खौफनाक कदम उठा लिया, जिससे मामला सुनकर पुलिस भी हैरान है। अब पुलिस मामले की जाँच में जुटी है। ये पूरा मामला ग्वालियर जिले के माधव नगर इलाके का बताया जा रहा है। डोनाल्ड ट्रंप की जीत की खुशी में महाकाल मंदिर को चढ़ाई डॉलर के नोटों की माला। बता दे, मध्य प्रदेश के महाकाल मंदिर में आने वाले भक्तों की नजर महाकालेश्वर को चढ़ाए डॉलर के नोटों की माला पर आ टिकी। हर भक्त इसे देखते ही दंग रह गया। बताया जा रहा है कि डॉलर के नोटों की ये माला अमेरिकी राष्ट्रपति चुनाव में डोनाल्ड ट्रंप की जीत की खुशी में चढ़ाई गई है। बताया जा रहा है कि महाकाल को डॉलर की माला चढ़ाने वाले भक्त ने महाकाल के दरबार में ट्रंप की जीत की मन्नत मांगी थी। मन्नत पूरी होने और ट्रंप के जीतने की खुशी में भक्त ने बिना कोई देर किए महाकाल को गुप्त दान करते हुए डॉलर के नोटों की माला अर्पित कर दी। खुशखबरी सबसे पहले यहाँ शुरू होगी सरकारी बस सेवा, CM Mohan Yadav का बड़ा ऐलान। जी हां, मध्य प्रदेश सरकार बंद हो चुकी लोक परिवहन सेवा को फिर से बहाल करने जा रही है। इसकी प्रक्रिया शुरू कर दी है। जल्द सरकारी बसें सड़कों पर दौड़ने लगेंगी। फिर गांव से शहर आने के लिए ट्रैक्टर ट्रॉली नहीं बल्कि सरकारी बसें मिलेंगी। बता दें, अगली बार भगवान बिरसा मुंडा की जयंती हो या दूसरे कार्यक्रम, इन्हीं सरकारी बसों से आइए। बता दें, मुख्यमंत्री का कहना था कि ग्रामीण क्षेत्रों से लोग आमतौर पर ऐसे कार्यक्रमों में ट्रैक्टर ट्रॉली से आते हैं। अगली बार इसकी जरूरत नहीं आने देंगे। जिलों में सड़क परिवहन निगम की बसों को शुरू करने जा रहे हैं। नए साल में बदलेगा नक्शा, बन सकता है नया संभाग। बता दें, मध्य प्रदेश में इन दिनों नए जिलों और संभाग के गठन को लेकर चर्चाएं जोरों पर हैं। वहीं छिंदवाड़ा जिले से पांढुर्ना को अलग कर नया जिला बनाए जाने के बाद छिंदवाड़ा को संभाग बनाए जाने की मांग और तेज हो गई है। बता दें, लोकसभा चुनावों में छिंदवाड़ा सीट पर kamalnath की हार और कमल खिलने के बाद जनता को उम्मीद है कि अगर सांसद बंटी साहू और जिले के विधायक लगातार cm Mohan Yadav के सामने इसकी मांग करें तो वो पूरी हो सकती है। आज तो ये भी है कि नए साल में छिंदवाड़ा को संभाग बना दिया जाए और अगर ऐसा होता है तो मध्य प्रदेश में संभागों की संख्या ग्यारह हो जाएगी।
कभी तेरह लोगों ने शुरू किया था इज्तिमा, अब आएँगे चौदह लाख लोग। जी हाँ, दुनिया के सबसे बड़े आयोजनों में शामिल भोपाल का इज्तिमा 29 नवंबर से शुरू हो रहा है। बता दें, करीब एक दर्जन लोगों ने जिस इज्तिमा को शुरू किया था, उस इज्तिमे में अब लाखों लोग शिरकत करते हैं। इस बार भी चौदह लाख लोगों के पहुँचने का अनुमान है। भोपाल के ईंटखेड़ी क्षेत्र में उनतीस नवंबर से इज्तिमे का आयोजन होने वाला है। इस आयोजन के लिए प्रशासन ने भी तैयारी तेज कर दी है। आयोजन स्थल का दायरा इस बार और बढ़ा दिया गया है। बता दें, इस आयोजन में देश विदेश से लाखों की संख्या में लोग पहुँचते हैं। इस बार चौदह लाख लोगों के आने के अनुमान को देखते हुए तैयारी की जा रही है।